हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आज मैं करने वाला हूं एक डिफरेंट तरह का वीडियो आप लोगों के लिए। बहुत दिनों से हम लोग स्मार्टफोन रिव्यू कर रहे थे तो मैंने सोचा कुछ डिफरेंट रिव्यू करते हैं आप लोगों के लिए, और आज हम कर रहे हैं रिव्यू Mi Notebook 14 इंच, जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का दिखता है। और ये एक लैपटॉप है और ये लैपटॉप क्या लेने लायक है, क्या इसमें अच्छी बातें हैं, क्या इसमें बुरी बातें हैं, ये सब कुछ पता चलेगा इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले बात करते हैं इस लैपटॉप के बॉक्स के बारे में। तो कुछ इस तरह का इसका बॉक्स दिखता है और बॉक्स के ऊपर की फीचर्स जो हैं लिखे गए हैं, जैसे कि 1.4 केजी का ये लैपटॉप है, 14 इंच का हॉरिजॉन्टल डिस्प्ले आपको यहाँ पे मिलता है। साथ ही साथ कुछ और फीचर जो कि आप देख सकते हैं बॉक्स पे। बॉक्स के कंटेंट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको 65 वॉट का चार्जर मिल जाता है। साथ ही साथ इसका चार्जर के साथ एक अडेप्टर केबल आती है जो कि अच्छी खासी लंबी है। इसके अलावा यहाँ पे हमें इसके पैकेज के अंदर एक छोटा सा वेबकैम भी मिला है। ये लैपटॉप बिना वेबकैम के आता है। मी लैपटॉप के लुक की बात करें तो ये लुक एंड फील में बिल्कुल मैकबुक जैसा दिखता है। मेरे पास सेम कलर का मैकबुक है और अगर आप दूर से देखेंगे तो पहचान नहीं सकते कि ये मैकबुक है या फिर मी का नोटबुक है। तो एक और चीज़ मैं यहाँ पे कहूँगा, जो फिनिशिंग है वो काफ़ी अच्छी है। हालांकि जो फिनिशिंग इसके लिड के ऊपर है वो बिल्कुल मैट फिनिश ज़रूर है, लेकिन वो मेटल नहीं है। और साथ ही साथ जो इसका कीबोर्ड बेस वाली फिनिशिंग है वहाँ पर जो मटीरियल है वो भी मैट फिनिश है, लेकिन वो मेटल नहीं है। लेकिन जो लैपटॉप का बॉटम है वहाँ पर आपको मेटल मिल जाता है। और अगेन वो इसीलिए किया गया है क्योंकि काफ़ी लैपटॉप जो है हीटिंग नीचे से ही डिसिपेट करेगा, तो वो उस तरह से दिया गया है। और काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ एक बहुत ही इंप्रेसिव लुक के साथ ये लैपटॉप आता है। बात करते हैं डिस्प्ले की, तो 14 इंच का हॉराइजन डिस्प्ले आपको मिल जाता है जो कि थोड़ा हॉरिजॉन्टल होता है। और इस तरह का डिस्प्ले सबसे ज़्यादा आपको पसंद तब आएगा जब आप मूवीज़ वगैरह देखें, कुछ भी एंटरटेनमेंट या मल्टीमीडिया वाला कंज्यूम करें, क्योंकि उसमें आपको बहुत ही अच्छा फॉर्म फैक्टर मिल जाता है। साथ ही साथ ये एक एंटी ग्लेयर स्क्रीन के साथ आता है, तो मैट फिनिश के साथ है, बहुत ही क्रिस्प लगता है डिस्प्ले, बिल्कुल क्लैरिटी बढ़िया है। और इसकी ओवरऑल डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो 250 निट्स तक जाती है। इंडोर के हिसाब से बहुत सही रहता है और इवन अगर आप ट्रैवल में भी इसको यूज़ कर रहे हैं तो आप आराम से यूज़ कर पाएंगे। लेकिन अगर बिल्कुल हार्श लाइट आउटडोर में आप बैठे हैं तो आपको डिस्प्ले थोड़ा सा ऐसा लगेगा, देखने में मुश्किल होगी। इस लैपटॉप में आपको 91% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिल जाता है, यानी कि एक बड़ी स्क्रीन मिल जाती है। और बेजल की बात करूं तो वो काफी थिन बेजल यहां पे देखने को मिलते हैं। साइड एजेस पे भी थिन बेजल हैं, टॉप पे भी थिन बेजल हैं और ओवरऑल डिस्प्ले खूब बड़ा दे दिया है। इस फॉर्म फैक्टर में मुझे लगता है एक बिल्कुल अच्छा डिस्प्ले, बड़ा डिस्प्ले आपको मिल गया है। इससे बड़ा डिस्प्ले आपको मिल भी नहीं सकता था। जिस तरह का डिजाइन है वो मुझे पसंद आया है।
Build quality durability के हिसाब से लैपटॉप में सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसका हिंज, और यहाँ पे इसका हिंज काफ़ी स्ट्रांग है। कोई भी नॉइज यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगी जब आप लैपटॉप को ओपन या क्लोज करेंगे। साथ ही साथ वहाँ पे आपको हीट वेंट्स भी दिए गए हैं और प्लास्टिक दिया गया है ब्लैक कलर का, जो कि अगेन डिस्प्ले को बचाता है किसी भी तरह की हीट से। और इसके अलावा अगर आप देखें तो यहाँ पे इसको आप एक ही हाथ से ओपन या क्लोज कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करूं तो यहाँ पे आपको दो USB 3.1 वाले पोर्ट्स मिल जाते हैं। उसी के साथ आपको एक फुल साइज HDMI port भी मिल जाता है, USB-C port मिल जाता है जिससे आप अपने फ़ोन को डायरेक्टली USB-C cable से कनेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ चार्जिंग पोर्ट अलग से यूज दिया गया है। लेफ्ट हैंड साइड पे एक और USB port आपको दिया गया है जो कि USB 2.0 port है और साथ में आपको हीट वेंट मिलता है जो कि साइड में भी है और बॉटम वाले पार्ट पे भी आपको हीट वेंट के लिए बेसिकली थोड़े सेक्शन दिए गए हैं, थोड़े कटआउट दिए गए हैं। बॉटम पे आपको मेटल प्लेट पे लेफ्ट और राइट दोनों तरफ दो दो वॉट के स्पीकर भी मिल जाते हैं जो कि अच्छी साउंड प्रोड्यूस कर देते हैं। बात करते हैं कीबोर्ड की, तो यहाँ पे चिकलेट कीबोर्ड आपको मिल जाता है। 1.3 मिलीमीटर का ट्रैवल है और यहाँ पे सीजर वाला मैकेनिज्म है कीबोर्ड के कीज के अंदर। जब आप टाइप करते हैं तो आप आराम से टाइप कर पाते हैं, फटाफट टाइप कर पाते हैं। जो कीबोर्ड की कीज हैं वो थोड़ी सी रफ हैं, उनको जब आप टच करते हैं, लेकिन मुझे लगता है समय के साथ जैसे आप इसको यूज करेंगे तो वो थोड़ी सी और घिसनी शुरू हो जाएंगी, जैसे बाकी और लैपटॉप पे भी होता है। लेकिन मैं कह सकता हूँ कि कीबोर्ड का जो एक्सपीरियंस है टाइपिंग वाला वो अच्छा है, स्मूथ है, आप फास्ट टाइपिंग कर सकते हैं कोई दिक्कत के बिना, आराम से वो चल जाता है और उसमें आवाज़ भी ज़्यादा नहीं आती है। लेकिन एक कमी मैं कहूँगा, यहाँ पे कीबोर्ड जो है बैकलिट नहीं है, लेकिन आपको पावर बटन के अंदर एलईडी लाइट मिलती है और कैप्स लॉक बटन वहाँ पे भी एलईडी लाइट मिल जाती है, लेकिन बैकलिट कीबोर्ड ये नहीं है, तो अंधेरे में थोड़ा सा मुश्किल आपके लिए हो सकता है। लेकिन डिस्प्ले से अच्छी खासी लाइट आती है तो मुझे नहीं लगता कि आपको टाइप करने में कोई दिक्कत होगी। अंधेरे कमरे में भी इस लैपटॉप को यूज़ करते हैं। ट्रैक पैड की बात करूं तो ट्रैक पैड यहाँ पे काफ़ी स्मूथ है। उसका जो मटेरियल है वो तो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता चला, मुझे लगता है कि ये शायद किसी तरह का प्लास्टिक है, लेकिन इस पर एक कोटिंग दी गई है जिससे काफ़ी स्मूथ फील होता है, तो यूज़ करते हुए आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इसका साइज़ भी बिल्कुल परफेक्ट है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, ज़्यादा छोटा भी नहीं है। जब आप टाइप करते हैं तो पाम रिजेक्शन वगैरह का प्रॉब्लम नहीं आता, टच का प्रॉब्लम नहीं आता है। और इसी के साथ यहाँ पे जो फिनिशिंग है इसकी वो ग्लास नहीं है, तो बिल्कुल जैसा मैकबुक में होता है बिल्कुल स्मूथ वाला वैसा नहीं है। तो थोड़ा बहुत जब आप इसे यूज़ करेंगे तो आपका हाथ उतना स्मूथ नहीं रहेगा जितना एक मैकबुक पे रहता है, लेकिन मुझे लगता है कि एक अच्छी स्मूथ फिनिशिंग यहाँ पे मिल जाती है। डिस्प्ले के व्यूइंग एंगल्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं कि मैंने इस नोटबुक को मैकबुक के साथ रखा है और 360 डिग्री कैमरा को रोटेट किया है, और आप देख सकते हैं कि इस केस में कैसा डिस्प्ले व्यूइंग एंगल आपको मिलता है। मुझे लगता है कि इसका व्यूइंग एंगल काफ़ी अच्छा है, डिस्प्ले की क्लैरिटी इतनी अच्छी है कि आप उसे साइड से भी देख सकते हैं, तो ऑलमोस्ट वन 75 डिग्रीज का डिस्प्ले व्यूइंग एंगल मिल जाता है। बिल्कुल साइड से भी मैंने देखा है तो देख सकते हैं। लाउड स्पीकर की बात करूं तो ये एक एग्जीक्यूटिव टाइप लैपटॉप है और इसके जो लाउड स्पीकर है बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है। दो वॉट के दो स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं बॉटम फायरिंग, और ये स्पीकर्स अच्छी खासी साउंड दे देते हैं जो कि एक कमरे के लिए काफ़ी है, लेकिन again it is not very loud. Sound की क्लैरिटी में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लाउडनेस इतनी ज़्यादा नहीं है इस लैपटॉप के स्पीकर्स में। हार्डवेयर स्पेक्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको 512 जीबी की स्टोरेज इसमें मिल जाती है और ये SSD स्टोरेज है जो कि अच्छी खासी फास्ट है, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी डे टू डे यूसेज में यूज़ करते समय। कोई भी फाइल वगैरह ट्रांसफर करते हैं तो फटाफट वो फाइल ट्रांसफर हो जाती है, कोई ज़्यादा समय नहीं लगता है। एक और चीज़, यहाँ पे Core i7 ten generation वाला CPU मिल जाता है जो कि अगेन इसकी प्रोसेसिंग पावर को बिल्कुल बढ़िया कर देता है। रैम मिलती है आठ जीबी की और ये DDR4 RAM है जो कि एक अच्छी फ्रीक्वेंसी पे क्लॉक्ड है, तो आपको डे टू डे यूसेज में मल्टीटास्किंग में कोई दिक्कत नहीं होती, बिल्कुल स्मूथ चलता है पीसी। और इसके अलावा यहाँ पे दो जीबी का DDR5 का ग्राफिक कार्ड भी है जो कि एनवीडिया का MX350 है। ये एक बिगनर लेवल ग्राफिक कार्ड है, लेकिन अगेन ये गेमिंग लैपटॉप नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे इस लैपटॉप की गेमिंग कैपेबिलिटी को टेस्ट करने के लिए इस पे पबजी चला के देखा है और पबजी यहाँ पे चल जाता है। पबजी लाइट मेरे ख्याल से ज़्यादा प्रेफर्ड है इस तरह के लैपटॉप पे खेलने के लिए, लेकिन पबजी भी आप खेल सकते हैं। तो पबजी यहाँ पे चल रहा था, लेकिन एक दो चीज़ें मैंने नोटिस करी कि ग्राफिक्स जो है थोड़े स्टटर करते हैं और हल्का फुल्का इधर उधर अटकता है गेम, लेकिन फिर भी आप पबजी खेल सकते हैं इस लैपटॉप पे एक बार अगर आप इंस्टॉल कर लें उसे स्टीम से। और मुझे लगता है कि ओवरऑल गेमिंग एक्सपीरियंस ठीक ठाक है, if it is not too great. Software की बात करते हैं तो यहाँ पे विंडोज 10 होम एडिशन आपको प्री इंस्टॉल्ड मिलता है इस लैपटॉप पे। साथ ही साथ आपको कुछ Xiaomi के सॉफ्टवेयर भी मिलते हैं। सबसे important software Mi Share. Mi Share basically आपके फ़ोन से आपके पीसी पे फाइल शेयर करने के लिए, तो आप अपने लैपटॉप और पीसी के बीच में इस शेयरिंग सॉफ्टवेयर को यूज करके फाइल सेंड कर सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर अगर आप चाहें तो अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। इसी के साथ मी सपोर्ट नाम की एक ऐप भी इसमें प्री इंस्टॉल्ड आती है और ये आखिरी Xiaomi की ऐप है जिसमें आपको मिलेगी और इस ऐप के अंदर आप चाहें तो सपोर्ट वगैरह से कनेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ इस ऐप के अंदर आपको कुछ नई एप्लीकेशन भी देखने को मिलेंगी, लेकिन ये वो सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू Xiaomi के और ऐप्स आपको पुश की जाएंगी। अगर आप चाहें तो मी सपोर्ट को अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं अनइंस्टॉल प्रोग्राम में, क्योंकि एक विंडोज लैपटॉप है तो आप जो चाहें उस पर से हटा सकते हैं और जो चाहें उस पर रख सकते हैं, और यही मुझे लगता है सबसे अच्छी बात है।
दोस्तों इसमें आपको SSD तो मिलती है, लेकिन वो कितनी अच्छी है रीड एंड राइट स्पीड के हिसाब से, और आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह की storage read and write speed आपको मिल जाती है इस लैपटॉप पे, जो कि सेटिस्फैक्ट्री है। और मुझे लगता है कि डे टू डे यूसेज में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी इस लैपटॉप को यूज़ करने में, क्योंकि दो जीबी का ग्राफिक कार्ड एक तरह से आपको मिल रहा है, साथ में आठ जीबी की रैम मिल रही है। हालांकि इस लैपटॉप का जो चाइना मॉडल है उसमें सोलह जीबी रैम मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे इंडिया में सिर्फ एक ही कॉन्फ़िगरेशन में आएगा, वो भी आठ जीबी रैम के साथ। हालांकि आपको इसके दो मॉडल मिलने वाले हैं, जिसमें आपको कोर आई फाइव का प्रोसेसर भी मिलेगा, जो मैंने आपको बताया है वो Core i7 वाला है। बाकी और लैपटॉप की तरह इसमें आपको रबर पैडिंग नीचे की तरफ दी गई है, जिससे जब भी आप किसी टेबल वगैरह पे इसे रखते हैं तो वहाँ पे ये स्लिप ना हो। और साथ ही साथ रबर पैडिंग में जो यहाँ आगे वाली हिंज के पास वाली रबर पैडिंग है वो थोड़ी सी मोटी है, थोड़ी सी ज़्यादा हाइट में कंपेयर टू जो यहाँ पे जो टच पैड की तरफ आती है वो। और एक तरह से ये इसीलिए किया गया है ताकि थोड़ा गैप रहे, थोड़ा सा लैपटॉप उठा रहे और हीटिंग वगैरह आराम से जो है डिसिपेट हो जाए यहाँ से और साइड से, जो कि आप देख सकते हैं वेंट्स दिए गए हैं। फाइनली अगर मैं कंक्लूड करूं तो मुझे ये मी का लैपटॉप काफ़ी अच्छा लगा है, जिसका नाम है Mi Notebook 14 इंच। और सबसे अच्छी बात मुझे लगी है इसका डिस्प्ले और साथ ही साथ इसका जो ओवरऑल फॉर्म फैक्टर है, जो लाइट वेट है, वो इसको काफ़ी अच्छा बना देता है। और overall day to day usage में अगर आप ये लैपटॉप लेते हैं और ये सही प्राइस पे आता है तो मेरे हिसाब से ये बहुत बढ़िया लैपटॉप हो सकता है। आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है कि इसमें Xiaomi के सॉफ्टवेयर आपको मिलने वाले हैं, क्योंकि सब कुछ आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं, अनलाइक फोन्स जिनके अंदर वो सब चीज़ें नहीं हो पाती हैं। तो ये चीज़ यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा कि आप एक लैपटॉप ले रहे हैं, एक फ़ोन नहीं ले रहे हैं। एंड जो Xiaomi का लैपटॉप है वो बिल्कुल आपको एक विंडोज़ लैपटॉप जैसा ही मिलेगा, जो बाकी और मार्केट में मिलते हैं, जिनमें अलग-अलग तरह के ब्लॉटवेयर आते हैं जिनको आप रिमूव कर सकते हैं और वो आप यहाँ पे भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूं। आप लोग बताइए कि कैसा लगा आपको ये लैपटॉप। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस तरह के और वीडियोस के लिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।